होंगे। 12 बजे वे रायपुर से दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। तो बता दें आपको, छत्तीसगढ़ कांग्रेस के प्रत्याशियों के नाम लगभग तय। बैठक में नामों पर अंतिम मुहर लग सकती है। सेंट्रल इलेक्शन कमेटी इन नामों पर मुहर लगा सकती है। तो वहीं छत्तीसगढ़ में 7 नवंबर को पहले चरण का मतदान होने जा रहा है। और बात करें प्रत्याशियों के नामों की, तो छत्तीसगढ़ कांग्रेस के प्रत्याशियों के नाम लगभग तय माने जा रहे हैं। और चलिए इसी खबर पर ज्यादा बातचीत करेंगे। कुलेश्वर पांडे हमारे साथ जुड़ गए हैं। कुलेश्वर, जिस हिसाब से बात की जाए, अ, सभी प्रत्याशी, जितने भी प्रत्याशियों के नाम तय ही माने जा रहे हैं। कल बेहद ही महत्वपूर्ण बैठक होने जा रही है दिल्ली में। इस बैठक को लेकर क्या जानकारी, क्या अपडेट? सीएम भूपेश बघेल भी कल दिल्ली के लिए रवाना होंगे। कौन-कौन बैठक में शामिल होगा, तमाम अपडेट।
देखिए, बिल्कुल प्रत्याशी के चयन के लिए लगातार हमने देखा है कि छत्तीसगढ़ में राजधानी रायपुर में कई बैठकों का दौर चला। मुख्यमंत्री निवास में लगातार बैठकें हुई, राजीव भवन में लगातार बैठकें हुई प्रदेश चुनाव समिति का, और अंतिम कल जो बैठक राजीव भवन में कल बैठक हुई देर रात तक, जो करीब साढ़े बारह बजे तक चली। कल चुनाव समिति, स्क्रीन कमेटी दोनों की बैठक हुई। अधिकांश नामों में जो है सिंगल नाम कांग्रेस पार्टी ने तय कर लिए हैं। कुछ पाँच छह सीटें जहां पर पेज फंसा हुआ है, जहां पर दो दो नाम के पैनल तैयार रखे हैं, लेकिन अधिकांश सीटों पर कांग्रेस ने एक एक नाम जो है तय कर लिए हैं। कल जब सीसी के बैठक में उन तमाम चीजों को रखा जाएगा तो निश्चित तौर पे अंतिम मुहर कल जो है कांग्रेस प्रत्याशियों के नाम पे लग जाएगा।
जी।
देखिए, बहुत देर हो गया है। बीजेपी ने पचासी सीटों पर अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया, पचासी विधानसभा सीटों पर।
जी।
ऐसे में कांग्रेस पार्टी भी जल्द ही जो है सूची को जारी करेगी। नाम पूरे तय हो गए हैं, इंतजार है सूची का। बेसब्री से कांग्रेस के जो दावेदार उम्मीदवार है वो भी प्रत्याशी का, वो भी सूची का इंतजार कर रहे हैं।
कुलेश्वर, क्या कहा जाए, कल की इस बड़ी बैठक के बाद 12 तारीख के बाद, 13 तारीख के बाद सूची जारी कर सकती है कांग्रेस?
देख देखिए, लगातार कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि हम पितर पक्ष के बाद जारी करेंगे।
जी।
अगर ऐसा होता है तो निश्चित तौर पे पंद्रह तारीख को ये सूची जारी, पहली सूची जारी होगी जिसमें कुल छत्तीस से अड़तीस नाम हो सकते हैं।
जी
और अगर पितर पक्ष को नहीं मानी कांग्रेस तो कल देर।
निश्चित रूप से, और कयास भी यही लगाया जा रहा है, नवरात्रि के पहले दिन अपनी सूची, पहली सूची कांग्रेस जारी कर सकती है। बहुत शुक्रिया कुलेश्वर जानकारी के लिए, आपसे अपडेट लेते रहेंगे।